रहा था कि आप कैरी करिए और ख़ासतौर से बैंक निफ्टी में कैरी करिए, बैंक निफ्टी के थ्रू चीज़ करिए। आज बैंक निफ्टी मुझे लग रहा है कि ऑल टाइम हाई लग सकता है। मेरा व्यू ये रहेगा कि आज एक बार के लिए गैप अप में प्रॉफिट बुक कर लें, चेज़ ना करें गैप अप को, और प्रॉफिट बुक करने के बाद डिप जहां मिले वहां पर बाय करें। टाइटन बाकी के सारे नंबर्स बता रहे हैं कि इकोनॉमी में स्ट्रेंथ है, तो इकोनॉमी फेसिंग स्टॉक्स पर ही आप फोकस करेंगे तो वो बेटर रहेगा। और एक चीज़, लगातार बैंक निफ्टी पर हमारा एक व्यू रहा है पॉजिटिव, और अब डिलीवरी बाइंग भी शुरू हो गई है वहाँ पर। अगर आप देखेंगे H D F C bank और कोटक की डिलीवरी बाइंग फ्राइडे की, तो अच्छी खासी डिलीवरी बाइंग थी वहाँ पर। और अगर आप एक रेशो चार्ट उठाकर देखेंगे बैंक निफ्टी वर्सेस निफ्टी, तो मुझे ऐसा लग रहा है कि अब यहाँ से बैंक निफ्टी शायद चलने को तैयार है, मतलब पोजिशनली और ज़्यादा आउट परफॉर्म करने को तैयार है। तो इसके लिए व्यू यही रहेगा। लेकिन आज क्योंकि एक बड़ी रैली के बाद एक गैप अप मिल रहा है, तो मुझे लग रहा है कि इस गैप अप में एक बार के लिए आपको प्रॉफिट बुक करना चाहिए, इसको चेस नहीं करना चाहिए। ये मेरा व्यू है।
जैम तो ये बेसिक सेटअप है और वर्ड्स आपको मालूम चल गए, लेकिन नंबर्स क्या है, थ्रेशोल्ड पॉइंट्स क्या हैं, कहाँ तक प्रॉफिट बुकिंग आएगी, सब पे करेंगे चर्चा। लेकिन एक बार जरा एक बार इस प्री ओपन की ट्रेजेक्टरी को देखते हैं। It's two two six eight four, एक सौ सत्तर अंक ऊपर, एक substantial gap up as of now screen पे दिखाई दे रहा है। सिर्फ रखिएगा स्क्रीन पे H D F C bank और एक wipro, सिर्फ दो स्टॉक्स। उसके बाद मैं जब लौट के फिर आऊँगा तो देखूंगा इन दोनों स्टॉक्स को और सारे बाकी अगर आप देखें स्टॉक्स को 1565 पे एक परसेंट ऊपर और wipro 490 पे एज ऑफ now पाँच रुपये ऊपर है। पहले एक काम करते हैं, आज के दो प्रमुख स्टॉक्स को देखते हैं। अनुज, spotlight में आज क्या है, टेक्निकल्स, फंडामेंटल्स और प्लेसमेंट का वो कॉम्बिनेशन क्या कह रहा है? अनुज, आज के दो spotlight.
फिर बिल्कुल आज दो spotlight स्टॉक्स, दोनों स्लाइटली लार्जेस्ट मिड कैप्स हैं, एफ एन ओ के स्टॉक्स दोनों। पहले Marico से शुरुआत करते हैं। Marico के पिछले हफ्ते नंबर्स, क्वार्टरली अपडेट्स आए थे, काफ़ी अच्छे थे। और ये देखिए Marico में एक ये वीकली चार्ट है, बहुत ही इंटरेस्टिंग वीकली चार्ट। ये लाइन क्या है, ये जो मेजेंटा लाइन है, ये 200 वीक मूविंग एवरेज है, 200 वीक मूविंग एवरेज। और यहाँ पर जैसा मैंने कहा कि पिछले हफ्ते से मूव ये बनने शुरू हुए हैं और अच्छा बार बना। पिछले हफ्ते का बार काफ़ी अच्छा था, इस 200 वीक मूविंग एवरेज पर सपोर्ट लेकर अच्छी तेज़ी थी। और फ्राइडे के डिलीवरी वॉल्यूम देख रहा था मैं, 175% की ग्रोथ आई फ्राइडे को। I think Friday को चैनल पर डिस्कस भी हुआ था स्टॉक, रिकमेंडेशन भी थी यहाँ पर। और Q4 के अपडेट्स अच्छे थे। तीन तिमाही के बाद वापस पॉजिटिव जोन में आई थी यहाँ पर और शॉर्ट कवरिंग भी रही थी। मेरे ख्याल से ये स्टॉक थोड़ा सा चलने को तैयार है। दूसरा स्टॉक जो हमारे रेडार पर है, I think सुबह पिक भी किया गया पैनल के द्वारा, SBI Card. एक बार SBI Card का चार्ट लेकर आइए। अगेन ये देखिए, ये मार्च 2020 मतलब कोविड के बाद जो ट्रेंड लाइन चली आ रही है वहाँ पर इसने एक सपोर्ट लिया। अगेन एक वीकली चार्ट, बहुत गिरने के बाद एक सपोर्ट यहाँ पर। ये मतलब बेसिकली रिस्क रिवॉर्ड के हिसाब से एक इंटरेस्टिंग चीज़ें होती हैं ये, जब ट्रेंड लाइन पर सपोर्ट लेकर स्टॉक्स मूव ऑन करते हैं। फ्राइडे का प्राइस एक्शन वाकई में काफ़ी अच्छा था और फ्राइडे को डिलीवरी वॉल्यूम भी अच्छे थे, यहाँ पर डबल डिलीवरी वॉल्यूम्स थे और एफ एन ओ में भी लॉन्ग बने।
स्टैंडर्ड डिस्क्लेमर, लेकिन ये दोनों स्टॉक्स जो हैं ये वैसे काफ़ी वीक हैं और एक व्यू ये लिया जा रहा है कि शायद एक बॉटम फॉर्मेशन के साइन बने हैं यहाँ पर, लेकिन अगर आप बाय या सेल कर रहे हैं तो अपने फाइनेंशियल एडवाइजर से पूछ के करिएगा।
जी हाँ, प्लीज़। और ये एक आई थिंक बाय कॉल नहीं है, लेकिन एक एनालिसिस प्रस्तुत किया गया है। मीनवाइल आपकी स्क्रीन पर एक कीर्तिमान लेके आते हैं और सोना एक नए शिखर पर इकहत्तर हजार सत्तावन का भाव। लास्ट क्लोजिंग थी सेवेंटी एट नाइन नाइन, आठ सौ निन्यानवे। आज खुलते ही साथ गोल्ड ने एमसीएक्स पर इकहत्तर हजार सत्तावन का नया हाई चढ़ दिया है। सोना है सदा के लिए। स्क्रीन पर दाम देखकर आपको इस बात का विश्वास हो जाएगा।